आज मेरे पास एक ऐसा विंटर फ्लावरिंग प्लांट है जिसमें ढेर सारे फूल पाने के लिए आपको बार बार खाद देने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो ये फ्लावर है लुपिन का, जिसे ब्लू बोनेट भी बोलते हैं, और ये फैबेसिस फैमिली का प्लांट है जिसमें मटर, बीन, अपराजिता जैसे प्लांट आते हैं। और यह अमेरिकन ओरिजिन प्लांट है और वहाँ पे यह प्लांट पेरिनियल प्लांट है। लेकिन हमारे यहाँ जहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है वहाँ पे ये एनुअल विंटर फ्लावर प्लांट है और इसमें ठंडियों में फूल खिलते हैं जो कि लेट समर तक चलते हैं। लुपिन की दुनिया भर में दो सौ सड़सठ से ज़्यादा प्रजातियां हैं और इसकी हाइट एक फीट से लेकर के पाँच फीट तक होती है। हाँ, कुछ प्रजातियां इसकी ऐसी हैं जो दस फीट तक चली जाती हैं। इस प्लांट को आइडेंटिफाई करना बहुत ही आसान है। इसमें पाल्मरी शेप की पत्तियां होती हैं जिसका कलर सॉफ्ट ग्रीन से लेकर के ग्रे ग्रीन कलर का होता है। वहीं जो ये इसका ये तना होता है उसमें ये सिल्वर हेयर की कोटिंग होती है। वहीं जो इसके फ्लावर हैं वो कई सारे कलर में आते हैं, जैसे कि blue, purple, white, yellow, pink. और जो इसके फ्लावर हैं बिल्कुल देखने में मटर के फूल की तरह से ही हैं। और यही जब ये फूल सूख जाता है तो इसमें फ्लावर पॉट बनते हैं जिसमें इसके फ्रूट बनते हैं। लुपिन के फ्लावर विंटर से ही खिलना स्टार्ट हो जाते हैं और यह जीनिया, वर्बीना, डेजी की तरह लेट समर तक खिलते हैं। लुपिन का जो फ्लावर होता है एक बार पूरी तरीके से खिलने के बाद दो से लेकर के चार हफ्ते तक चलता है। उसके बाद इसमें सीड बनने लगते हैं। हालांकि इसके सीड को खाया जाता है और उसमें एल्कलाइड्स की मात्रा पाई जाती है जिसकी वजह से इसका स्वाद थोड़ा बिटर होता है। वैसे इसके सीड को सोयाबीन का अल्टरनेटिव माना जाता है जो कि ग्लूटेन फ्री होता है और उसमें डाइटरी फाइबर, अमीनो एसिड और एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं। हालांकि इसे आप कभी भी कच्चा कंज्यूम ना करें, इसे प्रोसेसिंग करके मार्केट में बेचा जाता है, उसके बाद आप इसे खा सकते हैं, क्योंकि इसका जो सीड होता है उसमें थोड़ी मात्रा में बैड सेकेंडरी कंपोनेंट भी पाए जाते हैं। लुपिन्स का जो फ्लावर होता है इसमें किसी भी तरीके की कोई स्मेल नहीं होती और यह फ्लावर फ्रेगनेंसलेस होता है, लेकिन यह देखने में बहुत ही खूबसूरत होता है और यह कुछ इस तरीके से स्टॉक में निकलता है। वहीं यह गुच्छों में होने की वजह से बहुत ही ब्यूटीफुल लगता है। वैसे मैंने इसे बहुत छोटे कंटेनर में लगाया है और अगर मैं इसे और बड़े कंटेनर में लगाता तो इसके जो फ्लावर हैं वो और भी बहुत सारे खिलते। वैसे यह देखिए इसमें और भी कई सारे बड्स खिले हुए हैं और ये आप देख सकते हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। अब ये भी बहुत जल्दी बड़े हो जाएंगे। और ये देखिए इस प्लांट को मैंने दूसरे गमले में भी लगाया है और इसमें भी ये बहुत सारे बड्स निकले हुए हैं। और इसमें जब एक बार फ्लावर हो जाए और महीना भर हो जाए तो ये फ्लावर सूखने लग जाते हैं। तो इसे आप नीचे से पूरी तरीके से तोड़ लीजिए ताकि इसमें नई ब्रांच में और भी फूल आएँ। तो अब बात करते हैं इस प्लांट की कुछ बेसिक रिक्वायरमेंट के बारे में। तो जिसमें सबसे पहला आता है सनलाइट। तो ये एक फ्लावरिंग प्लांट है, इसीलिए इसे धूप पसंद है। तो इस प्लांट को आप ऐसी जगह पे रखें जहां पर इसमें कम से कम चार पाँच घंटे की सूरज की सीधी रोशनी पड़े। अब दूसरे पॉइंट पे आते हैं इसकी सॉइल।
तो इस प्लांट को वेल ड्रेन सॉइल पसंद है और मैंने जो इसमें पॉटिंग मिक्स बनाई थी उसमें एक हिस्सा मिट्टी, एक हिस्सा खाद और एक हिस्सा रेत मिलाया था और ये उसी में देखिए ये काफ़ी अच्छा चल रहा है और इसमें ये बहुत सारे बड्स ले लिए हैं और ये तीन चार इसमें फ्लावर हो भी गए हैं। तो अगला पॉइंट है इसमें वाटरिंग की। तो जब भी आपको इसकी मिट्टी सूखी मिले आप इसमें पानी डाल दें। हाँ, जब इसकी मिट्टी गीली हो तो आप इसमें पानी कभी ना दें। ये प्लांट थोड़ा ड्राई साइड पसंद करता है, यानी कि अगर आप इसमें एक दो दिन पानी नहीं देते तब भी चल जाएगा, लेकिन इसमें ओवर वाटरिंग बिल्कुल ना करें। तो अब बात करते हैं इसमें फर्टिलाइज़र की। तो इस प्लांट को फर्टिलाइज़र की बिल्कुल ज़रूरत नहीं होती है। इसका पॉटिंग मिक्स बनाते समय आप जो इसमें खाद डालते हैं वही इसके लिए सफिशियंट होता है। और यह फैबेकिस फैमिली के बाकी प्लांट की तरह ही ये नाइट्रोजन को एटमॉस्फेयर से डायरेक्ट एब्जॉर्ब कर लेता है। तो ये सॉइल को बेटर बनाने का काम खुद ही करता है। तो इसमें आपको अलग से नाइट्रोजन वाले खाद डालने की बहुत ज़रूरत नहीं पड़ती है। अब आखिरी पॉइंट इसका प्रोपोगेशन। तो आप इस प्लांट को सीड और कटिंग दोनों के थ्रू ही प्रोपोगेट कर सकते हैं। मैंने इस प्लांट को, और ये भी देखिए, इस प्लांट को सीड के थ्रू ही ग्रो किया है और ये प्लांट तीन महीने में ही ये फ्लावरिंग करने लगा। वैसे एक चीज़ का आपको स्पेशल ध्यान रखना है कि इस प्लांट की जो रूट होती है उसको आप कभी डिस्टर्ब ना करें। तो जब भी आप इस प्लांट को रिपोर्ट करें तो इसे साबुत पूरी मिट्टी के साथ ही रिपोर्ट करें, उसकी जो रूट है उसे कभी भी प्रून ना करें। तो आज का ये वीडियो बस इतना ही। जल्दी मिलते हैं नए प्लांट की वीडियो के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय।